भारत आए हैं FBI चीफ तो भारत के साथ सीबीआई की मीटिंग और उसके अलावे एनआईए की मीटिंग हो क्या रहा है यहाँ पर। जहाँ एक तरफ़ ये सारा कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ़ Canada ने निज्जर हत्याकांड में भारत के खिलाफ आरोपों पर अब क्या कहा है, जस्टिन ट्रूडो की नई भविष्यवाणी क्या है, जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। जानने को है बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आपको बता दें, सबसे पहले शुरुआत हुई Canada के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के द्वारा और कहा जाता है कि ये तो पूरा मन बनाकर आए थे कि जी ट्वेंटी की बैठक में ही अमेरिका और जी सेवन के बाकी दोस्त देशों के साथ मिलकर भारत से सीधे-सीधे ये मुद्दा उठाएँगे। मतलब पूरा का पूरा जी ट्वेंटी ही खराब करने के मोड से ये आए थे। वैसे कहा जाता है कि अमेरिका के केस से ही इन्हें इनपुट मिला। अब कितनी सच्चाई है ये अमेरिका जाने और Canada जाने, लेकिन निज्जर की हत्या में भारत के खिलाफ सार्वजनिक आरोप लगाए गए। भारत में जो भी रिपोर्ट कहा गया कि जो मीडिया में आ रही थी उसके बाद बहुत सारे Canada के लोग चिंतित थे, वो असुरक्षित थे। निज्जर के हत्या के तुरंत बाद से ही चिंताएँ जताई जा रही थी। हमने सुनिश्चित किया कि हमारी सुरक्षा सेवाएँ लोगों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए है। हालाँकि कनाडाई सरकार के आरोपों को भारत के विदेश मंत्रालय ने बेतुका बताते हुए खारिज कर दिया था। ट्रूडो ने दावा किया था कि आरोपों को सार्वजनिक करने के बाद भारत सरकार ने उन्हें गलत सूचना देकर हमला करने का फैसला किया था। कनाडाई पीएम ने कहा कि यह हास्यास्पद होता अगर इसका दोनों देशों के बीच के संबंध पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। उन्होंने कहा कि 18 सितंबर को दिए गए घोषणा के बाद केवल भारत से ही नहीं बल्कि कंजर्वेटिव नेता पियरे पोलिवरे ने भी सबूत मांगे थे। वैसे आपको बता दें, अभी तक अपनी संसद को सबूत नहीं दे पाया है Canada, लेकिन भारत को रोकने के लिए ये आरोप लगाना जारी था, ये कहा जा रहा है Canada के पीएम के द्वारा। भारत के बार-बार सबूत मांगने के बाद भी अब तक मुहैया नहीं करा सकने वाले खालिस्तानियों के हमदर्द Canada के पीएम जस्टिन ट्रूडो ने चुप्पी तोड़ी। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि सिख समुदाय की सुरक्षा चिंताओं और भारत को रोकने के लिए उन्होंने सार्वजनिक रूप से भारत की सरकार और हत्या के बीच संभावित संबंध को लेकर आरोप लगाने का विकल्प चुना। इससे पहले ट्रूडो ने Canada के संसद के अंदर ही आरोप लगाए थे और इस बात के विश्वसनीय आरोप हैं कि खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या में भारत का संबंध है, ऐसा कहा था उन्होंने। हरदीप सिंह निज्जर की Canada के एक गुरुद्वारे में गोली मारकर हत्या की गई थी। Canada की प्रेस को दिए गए इंटरव्यू में जस्टिन ट्रूडो ने उस दिन संसद के हाउस ऑफ कॉमन्स में दिए गए संदेश को एक निवारक उपाय बताया। आपको बता दें, अब Canada इन बातों को कहता है, चलो समझ में आता है कि तुमने इन बातों को कह दिया, पर आखिरकार वहां पर जो भारत विरोधी चीजें होती हैं उसको लेकर आप एक्शन क्यों नहीं ले रहे हो? सबसे बड़ा सवाल यही उठता है। आपको बता दें, भारत ने इस मामले में सीधे ही कह दिया है कि वो इसे सही नहीं मानता है। जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि हमने शांत कूटनीति काफी हफ्ते तक अपनाई और उसके बाद हमने ये फैसला लिया। उन्होंने कहा कि 16 मिनट के लिए बंद कमरे में पीएम मोदी से मिले थे। हमें पता था कि ये कठिन बातचीत होगी, लेकिन हम ये भी जानते थे कि ये भारत के लिए जी ट्वेंटी के साथ विश्व मंच पर अपने नेतृत्व का प्रदर्शन करने का एक महत्वपूर्ण क्षण था। हमें लगा कि हम इसे एक साथ काम करने के लिए रचनात्मक अवसर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्रूडो से जब ये पूछा गया कि क्या पीएम मोदी और भारतीय नेताओं के साथ उनकी ये मुलाकात रचनात्मक रही, तो कनाडाई पीएम ने कहा नहीं। जस्टिन ट्रूडो ने ऐलान किया कि उन्होंने 18 सितंबर को ये जानकारी इसलिए सार्वजनिक की क्योंकि उन्हें लगता था ये जानकारी मीडिया में लीक हो सकती है। वो चाहते थे कि कनाडाई लोग जाने कि सरकार इस मामले में पूरी तरीके से सतर्क है। उन्होंने कहा कि Canada ने इसको लेकर भारत को पहले ही चेतावनी दे दी थी। मीडिया के साथ बातचीत में ट्रूडो ने कोई सबूत पेश नहीं किया। अब वैसा ही कुछ FBI के चीफ के साथ है। FBI के चीफ भारत पहुंचे हैं और भारत पहुंचने के बाद इनकी पहली मुलाकात हुई है भारत के सीबीआई डिपार्टमेंट से। सीबीआई डिपार्टमेंट से मिलने के बाद इनकी मुलाकात एनआईए से भी हो रही है। राइटर की एक खबर देख रहे हैं, भारत भी चुपचाप सुनने वाले मोड में नजर नहीं आ रहा है। भारत ने सीधे सीधे अब पूछना शुरू कर दिया है। पहली बात तो FBI से कहा है कि आप जो भी आपके पास जरूरी चीजें हैं सिख सेपरेटिस्ट को लेकर उनको शेयर कीजिए। इन्होंने कहा है कि खालिस्तानी अलगाववादी जो भारत के खिलाफ अमेरिकी धरती में रहकर काम करते हैं, उनकी जानकारियों को आप साझा कीजिए। आप ये भी साझा कीजिए कि उन्होंने कौन-कौन से नए नेटवर्क बनाए हैं। आपको बता दें, एनआईए के डायरेक्टर जनरल दिनकर गुप्ता, इन्होंने एक डिस्कशन किया और इन्होंने कहा कि जो भी नेटवर्क इस वक्त चल रहा है टेररिस्ट आतंकियों का ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल नेटवर्क है, उसके साथ हम इन्वेस्टिगेशन करें, हम उसके बारे में जानकारियां निकालें। यहाँ एक चीज तो अभी फिलहाल के लिए उल्टा ही दिख रहा है। उल्टा ये दिख रहा है कि इन्होंने और भी सवाल करने शुरू कर दिए हैं, जैसे कि भारतीय कॉन्सुलेट में जो अमेरिका में हमला हुआ था उसको लेकर भी भारत ने सवाल करने शुरू कर दिए हैं कि अच्छा जी आप बताओ आपके यहाँ पर जो हमला हुआ था उसका क्या है, क्या रिजल्ट निकल कर आया। तो आपको बता दें, इन्होंने कहा कि हाँ जी हम बहुत आक्रामक तरीके से इस मामले में जांच कर रहे हैं।
आपको बता दें, भारत के कॉन्सुलेट जो सैन फ्रांसिस्को में है 19 मार्च और 2 जुलाई को यहाँ पर हमले हुए थे। कुल मिलाकर ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ भारत ही हावी होता हुआ दिख रहा है। खैर, कहा जा रहा है कि अब इस बैठक के बाद क्या रिजल्ट आता है वो आने वाले समय में पता चलेगा। पर इन सब के बीच में कुछ चीज़ें हुई हैं, ऐसा लगता है जैसे कि भारत पर दबाव की राजनीति बनाने की कोशिश हो रही है और खालिस्तानियों को बचाने की कोशिश कर रहा है अमेरिका। और इसी क्रम में ये भी देखने को मिल रहा है कि जो बाइडेन जो कि आने वाले थे 26 जनवरी को, हालांकि इसकी पुष्टि उन्होंने नहीं की थी, भारत ने 26 जनवरी के गेस्ट के रूप में न्योता दिया था जो बाइडेन को, पर कहा जा रहा है कि डेट तारीखें मेल नहीं खा रही हैं। प्लान ये था कि 26 जनवरी को यहाँ पर गेस्ट के तौर पर आएंगे बाइडेन और 27 तारीख को क्वाड की मीटिंग होगी, तो दोनों ही चीज़ें साथ साथ हो जाएंगी, यही प्लान किया गया था। पर ऐसा लगता है जैसे तारीखें मैच नहीं कर रही है और तारीखें मैच नहीं होने के वजह से दोनों ही तारीखों को बढ़ा दिया गया है। अभी के लिए कहा जा रहा है कि 2024 के अंत में ये मीटिंग हो सकती है। हालांकि कुछ विश्लेषक ये भी मान रहे हैं कि अमेरिका के द्वारा इस वक्त भारत को एक मिक्स्ड सिग्नल दिया जा रहा है, मतलब दोस्ती वाला भी दुश्मनी वाला भी, आप हमारे कंट्रोल में रहकर काम कर सकते हो तो करो, इस तरीके वाला भी दिया जा रहा है। और ऐसे में भारत आने वाले दिनों में कैसे इस मामले को निपटता है वो देखने वाली बात होगी। फिलहाल तो यही दिख रहा है कि चाहे एनआईए हो या सीबीआई हो, दोनों ही खुद ही FBI से प्रश्न कर रहे हैं कि आप ही हमें बताओ आगे का सीन क्या है, आपने कंसुलेट को लेकर क्या एक्शन लिया, आपने और भी कई चीज़ों को लेकर क्या एक्शन लिया है। वैसे आपको क्या लगता है भारत का रुख किस तरीके का है, कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।